Hello students, very good morning to all of you. I Heena welcome you all in Agriculture Adda247. तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप लोग को पता है कि हम लोग कर रहे हैं rapid fire series for AFO, जो आपका Agriculture Field officer का एग्जामिनेशन है, उसके लिए आपकी चल रही है रैपिड फायर सीरीज। और मैं आप लोग के लिए लेके आती हूँ plant pathology के most important question which are very relevant to your examination. Okay, तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप लोग को पता है कि आजकल हम लोग की रैपिड फायर सीरीज चल रही है और इस सीरीज में आज हम लोग का सिक्स्थ डे है और सिक्स डे में बेटा मैं आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज लेके आई हूँ। ओके, तो हम लोग अब स्टार्ट करेंगे अपने क्वेश्चंस जो हम हम लोग के सिक्स डे के क्वेश्चन है। ओके, तो हाँ, सबसे पहले बेटा अगर आप लोगों ने अड्डा 24/7 का ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो बेटा आप अड्डा 24/7 एग्रीकल्चर का ऐप डाउनलोड कर लीजिए। ओके, ये इसका लोगो है अड्डा 24/7 एग्रीकल्चर का और ये इसका मोबाइल ऐप है। ठीक है, ये आप मोबाइल ऐप में इस तरीके से आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो Agriculture Adda247। Then इस तरीके से आपका जैसे ही आप अड्डा एग्रीकल्चर में अड्डा 24/7 एग्रीकल्चर में आप क्लिक करोगे, आपका ये वाला ऑप्शन खुल जाएगा। इसमें आपको एग्रीकल्चर पे क्लिक करना है और एग्रीकल्चर पे क्लिक करने के बाद इस तरह से ओपन हो जाएगा। इसमें आप लोगों के लिए जितनी भी डेली क्विजेज हैं, संदीप सर मॉर्निंग में जो करंट अफेयर्स लेते हैं, सारी चीज़ें इसमें पावर एंड कैप्सूल हर चीज़ एडअप कर ली जाएगी बेटा। और यहाँ पर आपके करंट अफेयर्स और आपके सब्जेक्ट वाइज यहाँ पर क्विजेज भी अपलोड कर ली जाएंगी। तो student, this is very relevant to you guys. तो आप अड्डा ट्वेंटी फोर Agriculture Adda247 को डाउनलोड करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। ओके, तो चलो हम लोग अपने क्वेश्चंस पे आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे है बेटा, cedar cedar apple rust is caused by. Cedar apple rust cause कौन करता है? हेमिलिया या फिर मिलामस्पोरा, उरोमाइसीज या फिर जिम्नोस्पोरेंजियम? जल्दी से बताइए कौन सा है इनमें से जो आपका सिडार एप्पल रस्ट कॉज करता है। स्टूडेंट्स आंसर्स क्विकली बेटा, जल्दी से आंसर कीजिए, क्या आंसर होगा यहाँ पर? सिडार एप्पल रस्ट, ये क्वेश्चन एग्जाम में एक बार पूछा जा चुका है। ओके, ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है सिडार एप्पल रस्ट का। तो सिडार एप्पल रस्ट जो है वो आपका कौन सा ऑर्गेनिज्म कॉज करता है? हिमीलिया करता है, मिलामस्पोरा करता है, उरोमाइसीज करता है या फिर जिम्नोस्पोरेंजियम जूनिपेरी करता है? जल्दी से स्टूडेंट्स आंसर्स क्विकली बेटा, जल्दी से आंसर कीजिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। What will be the answer here? देखो इस क्वेश्चन का आंसर होगा आपका जिम्नोस्पोरेंजियम जूनिपेरी। ठीक है, जिम्नोस्पोरी जिम्नोस्पोरेंजियम जूनिपेरी जो होता है बेटा वो आपका सिडार एप्पल रस्ट कॉज करता है और ये डिजीज जो है ये आपकी सिडार एप्पल रस्ट ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट डिजीज है। ठीक है, एप्पल में होती है और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट डिजीज है, एग्जामिनेशन में काफी ज्यादा पूछी जाती है। ओके स्टूडेंट्स, चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। The smallest pathogenic agent is, ये तो मैंने एग्रीकल्चर फाउंडेशन क्लास में करवाया भी है। अब बताइए इसमें स्मॉलेस्ट पैथोजेनिक एजेंट क्या है? वायरस है, विरियोइड है, वायरसॉइड है या फिर प्रियॉन है? जल्दी से स्टूडेंट्स आंसर कीजिए बेटा, इसका आंसर क्या होगा?
स्मॉलेस्ट पैथोजेनिक एजेंट क्या है बताओ, कौन सा इसमें से जो स्मॉलेस्ट पैथोजेनिक एजेंट है? वायरस है, विरॉइड है, या फिर आपका वायरसॉइड है, या फिर प्रियोन है? डी कह रहे हैं कुछ बच्चे। आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो या फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो? जल्दी से बताइए। पिंकी सिन्हा, आप लोग आ, कौन से क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो, इस क्वेश्चन का या फर्स्ट क्वेश्चन का? जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा बेटा यहाँ पर। स्मॉलेस्ट पैथोजेनिक एजेंट क्या होगा इनमें से? वायरस है, वायरसॉइड है, या फिर वायरॉइड है, या फिर आपका प्रियोन है? What will be the answer here? क्या आंसर होगा यहाँ पर, जल्दी से बताइए। रचना कह रही है बी, वेरी गुड। देखो बेटा यहाँ पर आपका जो आंसर होगा वो वायरॉइड होगा। देखो वायरस सबसे छोटा होता है, ठीक है, वायरस जो होता है आपकी बहुत स्मॉल यूनिट होती है, लेकिन वायरॉइड क्या होता है, वायरस का ही एक पार्ट होता है। ओके, वायरस की ही बॉडी का एक पार्ट होता है जो पैथोजेनिक होता है। ओके, वायरस की बॉडी का एक ऐसा पार्ट जो जनरली डिजीज कॉज करने की एबिलिटी रखता है, that part is called viroid. तो वायरॉइड आपका क्या हो जाएगा, वायरस की बॉडी का एक पार्ट है और ये आपका वायरस से भी छोटा हो जाएगा। तो जितने बच्चों का आंसर बी है उनका आंसर बिल्कुल सही है। ओके, चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Filter used in laminar air flow. जो एलएएफ में आप लोग काम करते हो, प्रैक्टिकल्स करते हो बेटा, वहां पर कुछ फिल्टर्स लगे होते हैं, ठीक है। वहां पर पीछे से क्या होता है, एयर बिल्कुल फिल्टर होके आती है, आप लोगों ने देखा होगा। तो उस फिल्टर को क्या बोलते हैं हम, H E P A HEPA filter बोलते हैं, या फिर हम लोग उसे एस्बेस्टोस फिल्टर बोलते हैं, पोर, पोर्सेलिन फिल्टर बोलते हैं, या फिर सिंटर्ड ग्लास फिल्टर बोलते हैं। बताइए जल्दी से क्या बोलते हैं हम उसको। लेमिनार एयर फ्लो में जो आपके फिल्टर यूज होते हैं जब आप उस पर काम करते हो, तो बेटा कौन से फिल्टर इसमें यूज होते हैं, जल्दी से क्विकली आंसर कीजिए, बताइए जल्दी से क्या आंसर होगा यहाँ पे, कौन से फिल्टर्स होते हैं वो बताइए जल्दी से। हीपा होते हैं, एस्बेस्टोस होते हैं, पोर्सेलिन होते हैं, या फिर सिंटर्ड ग्लास फिल्टर्स होते हैं। स्टूडेंट आंसर क्विकली बेटा, जल्दी से आंसर कीजिए इस क्वेश्चन का कि क्या आंसर होगा यहाँ पर, बताइए जल्दी से क्या आंसर होगा यहाँ पर, बताइए students, what will be the answer here. Ruby Singh कह रही हैं ए, ओके ठीक है। पूजा कह रही हैं ए कह रही हैं, रचना ए। रचना बेटा आप इसका आंसर दे रहे हो या पहले वाले का आंसर दे रहे हो, बताओ। ठीक है, जितने भी बच्चे ए आंसर कर रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है, इसका आंसर होगा हीपा, ठीक है, हीट एफिशिएंट यहाँ पर आपका आंसर होगा। हीपा फिल्टर्स आपके लेमिनार एयर फ्लो में जहाँ से एयर आपकी बेटा बिल्कुल प्योरीफाई होके आती है, ब्लोअर जो लगा होता है लेमिनार एयर फ्लो में, वो आपके हीपा फिल्टर्स होते हैं और ये आपका एग्जाम्स में पूछा जाता है, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। The quarantine law in USA was first enacted in, जो क्वारंटाइन लॉ था यूएसए में उसे कब इनेक्ट किया गया था, कब लागू किया गया था, बताइए। 1796 में, 1912 में, 1950 में या 1972 में? क्विकली आंसर कीजिए स्टूडेंट्स, बताइए जल्दी से क्या आंसर होगा यहाँ पर स्टूडेंट्स, क्या आंसर होगा बेटा यहाँ पर, जल्दी से आंसर कीजिए, बताइए जल्दी से आंसर क्या होगा, बताइए स्टूडेंट्स जल्दी से बताइए बेटा। क्वारंटाइन लॉ जो है यूएसए में वो पहली बार कब इनेक्ट करा गया था, जल्दी से बताइए बेटा क्या आंसर होगा यहाँ पर। ये तो छोटे छोटे क्वेश्चन है। आ, रचना कह रही है फाइव का आ, एक मिनट सी, बताइए जल्दी से क्या होगा बेटा यहाँ पर answer, what will be the answer here, क्या आंसर होगा यहाँ पर। देखो यहाँ पर आपका आंसर होगा nineteen seventeen ninety six, seventeen ninety six में इनेक्ट किया गया था, ठीक है। यूएसए की जब हम बात करते हैं तो क्वारंटाइन यहाँ पर नाइनटीन ये सॉरी सेवनटीन नाइनटी सिक्स में करा गया था, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दो, ये तो बहुत ज़्यादा इजी है, ये भी मैंने एग्रीकल्चर फाउंडेशन में पढ़ाया हुआ है। Mango anthracnose is caused by the fungus. Mango anthracnose जो डिजीज है बेटा कौन सा फंगस कॉज करता है, कोलेट्रोट्राइकम करता है, ऑइडियम करता है, या फिर दोनों करते हैं, या फिर नन ऑफ दीज. बताओ बेटा कौन सा आ, कौन सा फंगस है जो आपका मैंगो एंथ्रेक्नोज डिजीज को कॉज करता है, जल्दी से बताइए। ये तो मैं एग्रीकल्चर फाउंडेशन में फ्रूट डिजीजेज में करवा भी चुकी हूँ नाइट की क्लासेस में। जल्दी से बताइए स्टूडेंट्स क्या आंसर होगा यहाँ पर बेटा, ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है मैंगो एंथ्रेक्नोज का, जल्दी से बताइए what will be the answer here. भूमिका फाइव क्या लिख रही हो बेटा, फाइव क्या है, जल्दी से आंसर कीजिए students, what will be the answer here, क्या आंसर होगा यहाँ पर, जल्दी से आंसर कीजिए बेटा। मैंगो एंथ्रेक्नोज जो है ये कौन से फंगस की वजह से होता है, is caused by the fungus. कौन सा फंगस है जो मैंगो एंथ्रेक्नोज कॉज करता है। जितने स्टूडेंट देख रहे हैं बेटा एक बार सेशन को लाइक कर दो। ए, जितने बच्चे ए आंसर कर रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है, कोलेट्रोट्राइकम। कोलेट्रोट्राइकम ग्लियोस्पोरियोइड्स जो होता है बेटा ये आपका मैंगो में एंथ्रेक्नोज डिजीज कॉज करता है। और जो आपका ओइडियम मैंजीफेरी है, ओइडियम मैंजीफेरी जो है बेटा ये आपका डिजीज, ये आपका डिजीज कॉज करता है मैंगो में, लेकिन पाउडरी पाउडरी मिड्यू कॉज करता है। बात समझ में आई, पाउडरी मिड्यू डिजीज कॉज करता है ओइडियम मैंजीफेरी। और ये क्या करता है जनरली आपके ग्रे स्पॉट्स कॉज करता है। बात समझ में आई, ग्रे स्पॉट्स कॉज करता है। जबकि अगर हम कोलेट्रोट्राइकम में देखते हैं बेटा तो कोलेट्रोट्राइकम में क्या होता है, ब्लैक कलर, ब्लैक कलर के स्पॉट्स हो जाते हैं। देखो कोलेट्रोट्राइकम जो है बेटा ये आपके फ्रूट के पार्ट को इफेक्ट करता है, लीफ को इफेक्ट करता है, ठीक है। तो अगर आप देखोगे बेटा तो लीफ वाले पार्ट में ब्लैक कलर के पैचेस हो जाते हैं, ठीक है। लीफ में अगर आप देखोगे तो किनारे से बिल्कुल ब्लैक कलर के पैचेस हो जाते हैं। सेम वही पैचेस हमें जब आप लोग मैंगो खरीदोगे, जब आप लोग आम खरीदते हो तो आप लोगों ने देखा होगा कई बार आम में छेद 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 से लगे होते हैं, ठीक, छेद नहीं सॉरी, ब्लैक कलर के स्पॉट्स उसके ऊपर पड़े हुए होते हैं। तो जो ब्लैक कलर के पैचेस उसके ऊपर होते हैं बेटा, वो आपके मैंगो एंथ्रेक्नोज के सिम्टम होते हैं। बात समझ में आई? मैंगो एंथ्रेक्नोज के सिम्टम क्या होते हैं? जो उसका फ्रूट है उसके ऊपर ब्लैक कलर के पैचेस लगे होते हैं, या फिर उसकी जो लीफ है लीफ के ऊपर भी मार्जिन की तरफ भी ब्लैक कलर के पैचेस होते हैं, या फिर बीच में ब्लैक कलर के उसमें ये स्पॉट्स लगे होते हैं जो धीरे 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 करके स्प्रेड होते हैं और पूरी लीफ को कवर अप कर लेते हैं। और वहीं ओइडियम मैंजीफेरी जो है बेटा, ये आपका पाउडरी मिल्ड्यू डिजीज की वजह से होता है, ठीक है। मैंगो में जो पाउडरी मिल्ड्यू डिजीज होती है उसके लिए कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या होता है आपका? ओइडियम मैंजीफेरी। तो मैंजीफेरी से आप याद कर सकते हो, मैंजीफेरी से आपको ये समझ में आ जाएगा कि ये कौन सा आपका बैक्टीरिया, ये किसका, ये कौन सा फंगस है, ये आपका मैंगो में डिजीज कॉज करने वाला फंगस है, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन को आंसर कीजिए। Alternate host of bajra rust, bajra rust का ऑल्टरनेट होस्ट कौन सा है? जल्दी से आंसर कीजिए students. Alternate host of bajra rust, bajra में जो रस्ट डिजीज कॉज करता है उस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म, उस पर्टिकुलर माइक्रो ऑर्गेनिज्म के लिए ऑल्टरनेट होस्ट कौन सा है, किस पे वो सर्वाइव कर सकता है? टोमेटो है, पी है, ब्रिंजल है या फिर चिली है? जल्दी से बताइए बेटा, इस क्वेश्चन को तो आप आराम से आंसर कर सकते हो। Alternate host of bajra rust, bajra rust का जो ऑल्टरनेट होस्ट है वो कौन सा होगा? स्टूडेंट जल्दी से आंसर कीजिए बेटा, क्या what will be the answer here, क्या आंसर होगा यहाँ पर बताइए। बाजरा रस्ट का जो आपका माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है, अगर उसको बाजरा नहीं मिलता है तो इन that condition वो ऑल्टरनेट होस्ट अपने लिए क्या ढूंढता है? कौन सी क्रॉप ऐसी है जो उसके लिए as a alternate host work करती है? टोमेटो करेगी, पी करेगी या फिर ब्रिंजल करेगी या फिर चिली करेगी? जल्दी से आंसर कीजिए स्टूडेंट्स। रचना कह रही है सी, ओके ठीक है। बाकी स्टूडेंट भी आंसर कीजिए बेटा, फटाफट से आंसर कीजिए, क्या आंसर होगा यहाँ पर? What will be the answer here? Ruby कह रही है सी, ओके ठीक है। हाँ, जो बच्चे आंसर सी कर रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है। ब्रिंजल जो होता है बेटा यहाँ पर ऑल्टरनेट होस्ट की तरह काम करता है, ठीक है। बाजरा रस्ट का जो आपका माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है बेटा, उसके लिए ब्रिंजल जो है वो अगर उसको पर्टिकुलर होस्ट नहीं मिलता है तो ब्रिंजल उसको क्या करता है, ऑल्टरनेट होस्ट की तरह काम करता है। अब ऑल्टरनेट होस्ट मैंने आप लोगों को बताया था, ये क्या होता है, ये ऑल्टरनेट होस्ट होता है आपका बिलोंग्स टू अनदर स्पीशीज, ठीक है, दूसरी स्पीशीज को बिलोंग करता है। ये जो आपका प्लांट होता है ऑल्टरनेट होस्ट का बेटा, ये आपका ऐसा प्लांट, ये आपका ऐसा प्लांट होता है जो दूसरी स्पीशीज को बिलोंग करता है, लेकिन तब भी ये क्या करता है, दूसरी जो वायरस है या जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उसके लिए as a alternate host work करता है। उसको बोलता है कि हाँ, जब तक आपको आपका होस्ट नहीं मिल जाता तब तक आप हमारी हम हमसे क्या कर सकते हो, न्यूट्रिशन ले सकते हो, हमसे सर्वाइवल के लिए अपनी आ, कुछ आ, ये न्यूट्रिशन जो है विटामिन्स वगैरह जो भी तुम्हें चाहिए वो ले सकते हो, ठीक है। तो that is called alternate host. मैंने आपको दो टाइप के होस्ट बताए थे, एक कोलेटरल, आप, आपको ये कोलेटरल होस्ट बताया था, ऑल्टरनेट बताया था। कोलेटरल होस्ट जो होता है बेटा वो सेम स्पीशीज को बिलोंग करता है, लेकिन जो ऑल्टरनेट होस्ट होता है ये डिफरेंट स्पीशीज को बिलोंग करता है। तो देखो ब्रिंजल और बाजरा दोनों की स्पीशीज अलग अलग है, लेकिन ये इसके लिए क्या कर रहा है, as a alternate host work कर रहा है, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Counter stain for gram positive bacteria is. Counter stain क्या होता है ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के लिए? इसको तो इजीली आंख बंद करके आंसर कर दोगे जो बच्चे शाम को मेरी क्लास देखते हैं। क्रिस्टल वॉयलेट, आयोडीन, सेफ्रेनिन या फिर कॉटन ब्लू, जल्दी से बताइए। ये क्वेश्चन पूछा गया है बेटा, ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा गया है, एएसआरबी में पूछा गया है, एएसआरबी नेट 2019 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। फटाफट से आंसर कीजिए students. Counter stain for gram positive bacteria, gram positive bacteria के लिए काउंटर स्टेन क्या होता है? क्रिस्टल वॉयलेट होता है, आयोडीन होता है, सेफ्रेनिन होता है या फिर कॉटन ब्लू होता है। जल्दी से बताइए students, what will be the answer here. बताइए बेटा क्या आंसर होगा यहाँ पर आपका, जल्दी से आंसर कीजिए। ग्राम स्टेनिंग में ऑलरेडी बैक्टीरियल क्लासिफिकेशन में आप लोग को बता चुकी हूँ, समझा चुकी हूँ ये चीज़ कि क्या होता है। ओके, तो अब आप और ये क्वेश्चन भी मैंने आपको करवा रखा है, इस क्वेश्चन का आंसर भी मैं आप लोग को क्लास में बता चुकी हूँ। रचना कह रही हैं ए, पूजा कह रही हैं ए। बेटा ध्यान से पढ़ो मैं क्या पूछ रही हूँ, काउंटर स्टेनिंग पूछ रही हूँ, counter staining for gram positive bacteria. ध्यान से देखो, counter stain for gram positive bacteria, बताइए जल्दी से आंसर कीजिए स्टूडेंट्स। सारे बच्चे ए आंसर कर रहे हैं। देखो बेटा काउंटर स्टेन की तरह काम हमेशा सेफ्रेनिन करता है, ठीक है। क्रिस्टल वॉयलेट ब्लू को वो एब्जॉर्ब जरूर करता है, उसकी वजह से ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया जो है बेटा ये आपका ब्लू कलर देता है, ठीक है। क्रिस्टल वॉयलेट ब्लू की वजह से ग्राम पॉजिटिव जो बैक्टीरिया है बेटा ये आपका ब्लू कलर देता है, लेकिन लेकिन यहाँ पर आपका सेफ्रेनिन जो होता है बेटा ये आपका लास्ट में डाला जाता है, ठीक है। सेफ्रेनिन जो है ये आपका लास्ट में एडअप करा जाता है और इसकी वजह से जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है, ओके, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है ये आपका पिंक कलर देता है। कैसा कलर देता है? पिंक कलर देता है। और ये आपका ब्लू एंड पर्पल कलर देता है। कौन? ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया देता तो ये क्रिस्टल वॉयलेट ब्लू की वजह से है, लेकिन यहाँ पर आपका लास्ट में जो है वो सेफ्रेनिन ऐड करा जाता है एज अ काउंटर स्टेन। तो इसलिए एज अ काउंटर स्टेन हमेशा किसके लिए, किसको बोला जाता है? सेफ्रेनिन को बोला जाता है, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Indian type culture collection for fungi is located at. Indian type culture collection for fungi is located at, कहाँ पर है? कोलकाता में है, हैदराबाद में है, या फिर न्यू दिल्ली में है, या फिर आपका मुंबई में है? जल्दी से आंसर कीजिए स्टूडेंट्स, क्या आंसर होगा यहाँ पे? जल्दी से आंसर कीजिए बेटा, क्या आंसर होगा यहाँ पे? जल्दी से आंसर कीजिए students, what will be the answer here.
बताइए जल्दी से। कोलकाता होगा या फिर आपका कोलकाता होगा या फिर आपका हैदराबाद होगा, न्यू दिल्ली होगा या फिर मुंबई होगा, बताइए जल्दी से, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए स्टूडेंट्स क्या आंसर होगा यहाँ पर, जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा यहाँ पर। हम्म बेटा यहाँ पर आपका आंसर होगा न्यू दिल्ली, क्योंकि ये जो इंस्टीट्यूट है ये है आपका आईएआरआई में। बात समझ में आई? Indian agriculture research institute IARI जो है बेटा आपका, वहां पर Indian type culture collection for fungi जो है आपका ये इंस्टीट्यूट, ये वहीं पर लोकेटेड है न्यू दिल्ली में। आईएआरआई में कभी कभी स्पेसिफिक लोकेशन पूछ लेता है, स्पेसिफिक लोकेशन इसकी आईएआरआई है और एक्चुअली न्यू दिल्ली अगर ये पूछेगा तो आप लोग न्यू दिल्ली आंसर करोगे, ठीक है, क्योंकि आईएआरआई कहाँ लोकेटेड है, न्यू दिल्ली में। तो इंडियन टाइप कल्चर कलेक्शन जो है एग्जाम में पूछा जाता है फॉर फंजाइस, ये आपका कहाँ पर है, ये आपका न्यू दिल्ली में। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। L form in some bacteria do not do not possess, जो आपके एल फॉर्म बैक्टीरिया होते हैं उनमें नहीं होता है, क्या नहीं होता है, सेल मेम्ब्रेन नहीं होती, सेल वॉल नहीं होती है, मीजोसोम नहीं होती है या फिर राइबोसोम नहीं होता। कुछ एल फॉर्म के ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जिनके अंदर नहीं होता है, और क्या नहीं होता है, या तो सेल मेम्ब्रेन नहीं होगी या सेल वॉल नहीं होगी या फिर मीजोसोम नहीं होगा या फिर आपका राइबोसोम नहीं होगा। स्टूडेंट्स बताइए बेटा क्या आंसर होगा यहाँ पे। ये क्वेश्चन मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ फाउंडेशन क्लास में, ये मैं बैक्टीरियल क्लासिफिकेशन में एक बार ही आप लोगों को वर्बली बता चुकी हूँ। अब बताइए जल्दी से, एल फॉर्म कुछ बैक्टीरिया में जो एल फॉर्म होता है बेटा उसमें आपका कौन सा ये ऑर्गन नहीं होता, सेल सेल मेम्ब्रेन नहीं होता, सेल वॉल नहीं होता, मीजोसोम नहीं होता या फिर राइबोसोम नहीं होता है। स्टूडेंट जल्दी से आंसर कीजिए बेटा, क्या आंसर होगा यहाँ पर, जल्दी से आंसर कीजिए बेटा। जो जो भी बच्चे इवनिंग वाली क्लास देखते हैं उन्हें समझ में आ गया होगा। जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा, जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा यहाँ पर। देखो यहाँ पर आंसर होगा बेटा आपका सेल वॉल। देखो कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं बेटा जिनमें सेल वॉल का जीन नहीं होता, ठीक है। एल फॉर्म कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जिनमें सेल वॉल वाला जो जीन होता है वो एब्सेंट होता है, सेल वॉल फॉर्मेशन वाला। अब देखो सेल वॉल फॉर्मेशन का जीन ही एब्सेंट है तो उसकी वजह से क्या होगा बेटा, सेल वॉल सिंथेसाइज नहीं होगी। अब जब सेल वॉल सिंथेसाइज नहीं होगी बेटा तो उसकी वजह से क्या होगा, आपका सेल वॉल नहीं बनेगी, और जब सेल वॉल नहीं बनेगी तो ऑब्वियसली है कि उसकी बॉडी में कोई प्रोटेक्टिव लेयर एज सच रहेगी नहीं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर कीजिए students. Browning of vascular bundles occurs in the disease. Vascular bundle, vascular bundle क्या होते हैं आपके, जाइलम एंड फ्लोएम होते हैं। क्या होते हैं, जाइलम एंड फ्लोएम होते हैं। तो वैस्कुलर बंडल्स जो होते हैं बेटा इन जाइलम और फ्लोएम, इनमें आपकी ब्राउनिंग कौन से डिजीज की वजह से होती है? विल्ट की वजह से होती है, रस्ट या स्मट या फिर बंट की वजह से होती है? किसकी वजह से होती है बताइए। रवि कुमार मैम आपका foundation plant breeding class complete कब तक होगा और कितने कि टोटल कितना हो चुका है? बेटा मैं प्लांट ब्रीडिंग की क्लास नहीं लेती हूँ, मैं plant pathology की क्लास ली थी मैंने और अभी मेरा क्रॉप फिजियोलॉजी चल रहा है। प्लांट ब्रीडिंग मीनाक्षी मैम लेती है, ठीक है, फाउंडेशन में मैं plant pathology की क्लास लेती हूँ और क्रॉप फिजियोलॉजी की क्लास लेती हूँ। जल्दी से बताइए students, browning of vascular bundles occurs in the disease, कौन सी डिजीज में आपका वैस्कुलर बंडल की ब्राउनिंग हो जाती है? बताइए स्टूडेंट्स जल्दी से, कौन सी डिजीज होगी जिसमें आपके वैस्कुलर बंडल्स जो हैं, जो आपके जाइलम और फ्लोएम होते हैं, वो आपके जनरली डिजीज उनकी ब्राउनिंग हो जाती है ड्यू टू डिजीज। जल्दी से बताइए स्टूडेंट्स क्या आंसर होगा बेटा? हम्म, आ, कब तक कंप्लीट होगा बेटा? ऑलमोस्ट तो मैं उसमें कंप्लीट करवा ही चुकी हूँ, जितना भी था वो कंप्लीट, बस एक फंजाइसाइड है वो मैं एक एक लेक्चर में एक दिन करवा दूंगी कंप्लीट, ठीक है। हम्म, जल्दी से बताइए। हाँ भूमिका आंसर कर रही है विल्ट, विल्ट बिल्कुल सही आंसर है। फ्यूजेरियम जो है बेटा, फ्यूजेरियम ऑक्सीपोरम यहाँ पर डिजीज कॉज करता है और उसकी वजह से यहाँ पर क्या होता है बेटा, फ्यूजेरियम ऑक्सीपोरम की वजह से विल्टिंग कॉज होती है, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है बेटा, जो आपके जाइलम और फ्लोएम वाला पोर्शन होता है, ठीक है, जाइलम और फ्लोएम वाला जो पोर्शन होता है बेटा, उसकी कंप्लीट ब्राउनिंग हो जाती है, ठीक है, वो कंप्लीटली ब्राउन कलर का हो जाता है, ब्राउन कलर का होने की वजह से पूरा खराब हो जाता है। तो ये आपका जनरली विल्टिंग में होता है जो फ्यूजेरियम कॉज करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। First produce systemic fungicide is Bordeaux mixture, Captan, thiram और कार्बोक्सिन। क्या आंसर होगा इसमें जल्दी से बताइए। फर्स्ट प्रोड्यूस्ड सिस्टमिक फंजाइसाइड कौन सा है इनमें से बताइए। आ, बेटा आ, बस एक ही क्लास बाकी है plant pathology में, तो फंजाइसाइड का ऑलमोस्ट उसमें हो चुका है, बट अगर आपको बाकी क्लासेस चाहिए तो आप लोग आप पेड बैच परचेस कर सकते हो, उसमें आपको एक्स्ट्रा मटेरियल बहुत सारा मिल जाएगा, ठीक है। देखो बताइए आंसर क्या है इसमें। आप किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो क्या? जल्दी से बताइए। First produced systemic fungicide is, पहला सिस्टमिक फंजाइसाइड कौन सा है जल्दी से बताइए। बॉडीक्स मिक्सचर है, कैप्टन है, थिराम है या फिर कार्बोक्सिन है? जल्दी से बताइए students, what will be the answer here. क्या आंसर होगा बेटा यहाँ पर? फर्स्ट प्रोड्यूस सिस्टमिक फंजाइसाइड क्या है जल्दी से बताइए। देखो यहाँ पर आपका आंसर होगा कार्बोक्सिन, ठीक है, कार्बोक्सिन है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Tomato leaf curl virus is transmitted by, जो टोमेटो लीफ कर्ल वायरस होता है बेटा वो आपका आ, कौन ट्रांसमिट करता है उसको, बताइए जल्दी से। इसमें से क्या ऑप्शन होगा आपका? माइजस होगा, बीसी बेमिसिया होगा, थ्रिप्स होगा या फिर इन्फेक्टेड प्लांट मटेरियल होगा। जल्दी से बताइए। टमाटो लीफ कर्ल वायरस, जिसमें लीफ की कर्लिंग हो जाती है, लीफ जो है साइड से बिल्कुल मुड़ जाती है, इस तरह से ऊपर की तरफ आ जाती है उसके मार्जिन मुड़ के, ठीक है। तो ये जो आपका लीफ कर्ल वाला वायरस जो होता है बेटा, ये किसके थ्रू ट्रांसमिट होता है, किसके थ्रू फैलता है? माइजस पर्सिकी या फिर आपका आ, बीमी ये बीमिसिया टैबिकी या फिर आपका थ्रिप्स टैबिकी होगा या फिर आपका इन्फेक्टेड प्लांट मटेरियल होगा। जल्दी से आंसर कीजिए स्टूडेंट्स, क्या आंसर होगा बेटा यहाँ पर बताइए जल्दी से। टोमेटो लीफ कर्ल वायरस किसके थ्रू ट्रांसमिट होता है, फटाफट से आंसर कीजिए बेटा, क्या आंसर होगा यहाँ पे? यहाँ पर आपका आंसर होगा बेमिसिया टबैकी, ठीक है, आपका आंसर होगा बेमिसिया टबैकी। ये जो है बेटा यहाँ पर ये कॉज करता है आपका टोमेटो लीफ कर्ल वायरस, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। क्रीसेक फेज, क्रीसेक फेज सिम्टम, थोड़ा सा है मतलब तीन चार क्वेश्चन है, ठीक है। क्रीसेक फेज सिम्टम किसका होता है बताइए जल्दी से। क्रीसेक फेज सिम्टम किसका होता है बताइए जल्दी से। लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो में देखने को मिलता है, ब्लैक आर्म ऑफ कॉटन में, या फिर बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट में, या फिर मोको डिजीज ऑफ बनाना में। जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा यहाँ पर। Agree hacker B B B, किसका आंसर कर रहे हो बेटा बी, जल्दी से बताइए। देखो यहाँ पर जो आंसर होगा बेटा आपका वो होगा bacterial leaf blight of rice, ठीक है। बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट जो डिजीज होता है बेटा उसमें क्रेसिक फास का सिम्टम देखने को मिलता है। ये क्वेश्चन एग्जाम में एक बार पूछा जा चुका है और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, तो इसको याद रखना। क्रेसिक फास सिम्टम जो होता है ये आपका बैक्टीरियल ब्लाइट ऑफ राइस में देखने को मिलता है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर आज आपके क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, ठीक है बेटा। जिसने एग्रीकल्चर अड्डा ऐप डाउनलोड नहीं किया, आप एग्रीकल्चर अड्डा ऐप डाउनलोड कर लो, ठीक है, और अपने अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लो। और इसके अलावा आप लोग एग्रीकल्चर अड्डा जो आपका यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लो सारे लोग, क्योंकि जितने भी बच्चे आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हो ये आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जितनी भी क्लासेस हैं आपकी सारी उसमें अपलोड हो जाएंगी, ठीक है स्टूडेंट्स। और जे जो बच्चे प्रिपरेशन करें तो आप लोग एग्री का महापैक आप लोग परचेज कर सकते हो, क्योंकि उसमें आप लोग को सारे कोर्सेज मिल जाएंगे, ठीक है। तो Y double four seven A code apply करके आप लोग एग्रीकल्चर का जो महापैक है उसको ले सकते हो, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आज के क्वेश्चन यहीं तक थे, बाकी आप लोग वीडियोस में बने रहिएगा, क्योंकि मैं कल के सेशन में भी आप लोग के लिए बाकी plant pathology के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आऊंगी, ठीक है। तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.